यही रुक्यांता तुछ ए तहां जा रहा है तुछ चल्दी खेलता भी नहीं है मेरे भी पत्ते बाट हमारा गेम चालू है तुछ कोन है बैए अरे तीन पत्ती का दिवान हो या क्या तुम लोग ये बच्चों की तरह रमी खेल रहे हो बड़ी मुश्कुल से जोकर मिला है शाहिद इस बार में गेम जीच जाओ तेरी शकल जोकर जैसी है तो जोकर तेरे पास ही आएगा न फिरसे बत्ते बाट ए इधर शान पत्ते नहीं दिखानेगा इस खेल का बादशाओ मैं आएगा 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 कोई बेटी दिर आके तुझसे बात करें या कोई मर्द आके तुझे सबख सिखा यही ओफर था ना तो ले मैं आ गया ठोड़ दो साले को या यास लेकर लोगा वना हमें पर्टके पड़ेजीए चलो यह साला तो माहिर फिलाड़ी निकला बाही लोग सॉरी बोल क्या रे ताओ में तो तुने कॉलर पकड़ा था माफिय अब हाद पकड़ के मांगेगा क्या चल पैर पकड़ चलो जो हुआ सो हुआ आप घर चलो समझ से परे ये ब्रह्मांड अद्भुत्चमतकारों से बरा है जहां आत्मा अमर है और शरीर जन्म लेके मृत्यू पाता है जिसने भी इस धर्ती पे जन्म लिया उसी अपने कर्मों का हिसाब इसी संसार में पूरा करना पड़ता है बंगार राजू की आत्मा धर्ती पर आकर अपने अधूरे छोड़े गए कामों को पूरा करने के बाद आज फिर यम लोग जाने वाली है और बताओ हमारे यम बॉस कैसे है तुमोंने कैसे जानते हो अरे अपने जीनी है यहाँ पहला चकर थोड़ी है पहले भी आ चुका हूँ मैं दो दो बार वो कैसे अरे लंबी कहानी है भई अरे ये कहा ले आए नर्ग जैसा तो नहीं दिख रहा ये स्वर्ग लोग है यम राज के ओडर्ज है कि तुम्हें नर्ग लोग से स्वर्ग लोग में शिफ्ट किया जाए मतलब अरे दर्शन होंगे सही कहा ना? सही कहा फिर तो जीवन सफल हो गया चलो जी धन्यवाद सथर्क्ष्णी सथर्क्ष्णी कर दो कर दो कर दो कर दो झाल, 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 झाल सार परुदाल झाल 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 ह焦 झाल वेजिए! करता है नहतं हैं जुड़ युड़िया यूभ जो प्राइटा युड़ है तो नहें आपको को करता है इंच बादिन आड़ हांग। अद्री नद्री नद्री सिन आड़े हांग। नमस्री बाया । नमस्री बाया । आज विश्णु जी कुछ विचलित दिख रहे थे, काली शक्तियों के कारण, उन्हें रोकना ही होगा हमें, शिव जी उन्हें दंड स्वरूप अपने तीसुरे नेत्र से भस्म कर देंगे, स्वामी, कुछ अशुब होने वाला है, क्या अशुब होने वाला है, एक समस्या न समाधान ने भी जन्म ले लिया है, क्या समस्या और समाधान में कोई रिष्टा होगा, क्या हो नहीं, जन्म और मृत्यों, उत्पत्ति और विनाश, ये सब विश्णु जी की लीला है, ये बंगार राजु का बेटा रामू है, और ये उनकी पत्नी सत्य भावा, सब बहुत खुश थे, पर तब ही, ये खुशी दुख में बदल गई, रामू की पत्नी सीता का देहान धो गया, उस मासोम बच्चे को रामू और उसकी मा सत्य भावा ने नाम दिया, बंगार राजु, उसी दहरान उसके पडोसी रमेश के घर में एक बेटी ने जन्म लिया, जिसका नाम रखा, नाग लक्ष्मी, बहुत शुब नक्षत्र में जन्म लिया है दोनोंने, आगर इंग दोनों का विवा हुआ, तो साक्षा, शेव और पारवती जितना पवित्र और सुखी रिष्टा होगा इन दोनों का, ये बात है, हाँ बिलकुल, रमीश, बंगार राजु और नाग लक्ष्म की जोड़ी शिव पारवती की जोड़ी होगी, दोनों की शादी करवा दे, अरे अभी अभी तो नाम करन संस्कार हुआ है, लुग जौपंडेत, विवा की सला तो देदी, पर विपत्ती के बारे में नहीं बताया, उनमें साप और नेवले जैसी शत्रत होगी, उन्हें अगाह करो, कुंडली में ऐसा नहीं है स्वामी, कुंडली मनुष्य बनाता है, और भाग्य विधाता लिखता है, अंगारों पर चलना होगा उन्हें, सुनो मा, अब मेरा मन नहीं लगता है आपर, बस अपने काम में विजी रहूँ, यहीं अच्छा है मेरे लिए, सोच रहा हूँ, यूएस चला जाओ, वहीं चॉप करना मेरे लिए सही होगा, जब भी वक्त मिला करेगा, आजाया करूँगा, समद सकती हूँ, तुमका हो तो तुमारी दूसरी शादी करवा देती हूँ, बिटा, सीता की यादों के साहरे ही जी लोंगा मा, रही इस बच्चे को पालने की बाद, तो आप है ना, दुबारा इस टॉपे को मत निकालिएगा, सत्य भामा ने माँ और बाप दोनों का फर्ज निभाया, बड़े भारी मन से उसे स्कूल में दाखिला दिलवाया, इतने अच्छे दिन पर यह आसूँ, एक नन्नी सी जान पर स्कूल की बढ़ाई का इतना बोज, बढ़ाई बोज लगती है, वो देखो फुदक फुदक कर मेरी बेटी कैसे जा रही है, वो लड़की है, हालात से समझाता कर लेगी, आओ बटा, बहा लड़कों के बीच बेचा, ये हैर मुझे देदो, जाब जाकर बैचा बेचा बेचा, जाब, अरे वा, पूरा अपने दादा जी पे गया है, मतलब, अरे आदी, बंगार राजु ने इसी स्कूल में अड्मिशन लिया है, क्लास में बैठा है उसका खयार रखना बेटा ठीक है बंगार राजु का जर्म दिन उसकी दादी उत्सव की तरहे बनाती थी पूरे गाउं को भोजन करवा कर खालो बेटा बंगार राजु और नागलक्ष्मी की दोस्ती शुरू होने से पहले ही बच्चों कल क्लास मोनिटर का सिलक्षन है जो बनना चाहें अपना नाम लिखवा दे ये सुनकर चोटी सी नागलक्ष्मी को एक दमाकेदार आइडिया सूझा ये सब क्या है नागलक्ष्मी? तूद, मक्षन, बदाम, पिस्ताक, किश्मिष, फल और सबजिया भी है मास्टर जी, आज क्लास मोनिटर का फाइनल सिलक्षन है ना? हाँ बेटा ठीक है मास्टर जी तो इस साल की क्लास मोनिटर, सबसे होनहार स्टूडन्ट, हमारे सरपंच की पेटी, नागलक्ष्मी चुनी जाती है नागलक्ष्मी, क्लास लीडर थैंक्यू मास्टर जी थैंक्यू, थैंक्यू ए बंगार राजू, लड़कियों के बीच के बैठे हो तुम, वहाँ बैठो, मुझे बताने वाली तू को ने? मैं क्लास की मोनिटर हूँ लीडर लगती हो मुझे लीडर कहा? पी हमत तूने मुझे तुपड बाराई बंगार राजू और नाग लक्ष्मी रोज लड़ाई करते उन दोनों को रवेश और सत्य भामा भी शांत नहीं कर पाते थे हम इनकी शादी करवाना चाहते हैं, ऐसे तो पहले दिन ही तलाक हो चाहता ये तो प्रैक्टिस चल रही है सत्य भामा ने वो देख लिया जो उसे नहीं देखना चाहिए था बंगार राजू बंगार राजू से बाबु तबला, बजाओ न हार्वोनियम बंगार राजू सर, डान्टा कुटडदना ये कौन सी ताल है? अरे मेरा बांगूलू, कितने सालों से संगीठ सी रह ये ताल नहीं, खेल है डान्टा कुटडदना ना ना आजाओ आपसराओ रूफ सुन्दरियों, शुरू करे कबड़ी अति उत्तम हार गया, अरे छोड़ो मुझे आज इतने जल्डी हार मान गया मेरे गले का हार जो आ गई सत्या, तुम और यहाँ, इतनी जल्दी राम नाम सत्य हो गया मेरे मौत से दुखी हो या मेरे यहाँ आने से क्या चल रहा है ये, इतनी सारी लड़कियों के साथ गुल्चर्र उड़ा रहे हो गलत समझ रही है माते, ये कबड़ी खेल रहे है सौर्ग में सभी की दभी इच्छाए पूरी होती है इनकी ये है नारा जी अपना मुखमंडल बंद रखिए तो ये है तुम्हारी इच्छा है पस किया बेटा तू तुम्हें साडियां बहुत पसंद है ना वहाँ नीचे दुकान पर जाकर खरीदनी पड़ती थी तुमको यहाँ सोचने पर ही मिल जाती है बिल्कुल सही बात को घुमाओ मत ये सब कौन है अरे ये तो रमवा उरोशी मेन का है ना अरे इनसे मिलो सत्यमा मेरी इकलोती धरम की पत्मी नमस्ते लीदी हमारे स्वर्गलोप में आपका स्वागत है कल तक ये प्रेम के सागर में गोते लगा रही थी अब ये बैट कर निहारेंगी सुबा हो या शाम, दिन हो या रात ये बस आपके सुन्दरता के रांग गाते रहते हैं दीदी और एक बार दीदी कहा तो तो देरी जबान खीच लूगी अरे? सुनिये जी यहाँ इनके साथ मिलकर मुझ पर ही हस रहे हो मुझे भूल गए ना? हाँ? मौज मस्टी का असली मज़ा तो तुमारे साथ है मेरी जाने मतलब हरी बरी थोड़ी खिली-खिली मेरे जीवन की हरयादी है मेरी जाने मत नाम सुनते ही शर्मा जाती है शर्मा तो नहीं रही बलके गुस्से में टमाटर जैसे लालम-लाल हो रही है अच्छा ऐसा है क्या? गुस्सा फुर्र किये देते हैं अरे गाल तो शर्म से लाल है गुस्से से नहीं गौर से देखो इश्क और मुझ चिपाये नहीं चुपते जुबान से ना सही लेकिन नशीली आके सब बयान कर रही है प्यार सलक रहा है ये हया ये तबस्वम किसी की भी जान लेने के लिए बहुत है मैंना जाने मन अरे इस गुलदशी हुसन के आगे तो इंदर लोग की सारी अपसराएं भी पानी बरती है तुम भी ना एक नुमबर के फरेभी हो मुझे किस तरह से मनाना ही अच्छी तरह से जानते हो आजा अब ये बताओ नीचे सब के क्या हाल है अपना बेटा रामू उसे एक बेटा हुआ है अपने जोकर ने बेटा बैदा गिया जरूर वो भी जोकरी होगा काश होता वो तो आप पर ही गया है अब इस अपने रंग दिखना शरू कर दिया है उसने उसकी हरकते देखकर ही यहां पहुँची हूँ शेर का फोता शेर ही होगा मेरे मुझे हो कियान रख ली उसे देखना है मुझे काँ हो यह भी आपकी दवी इच्छा होगी आपके नक्षे कदम पर चल रहा है अरे तो उसमें बुराई क्या है प्रभू उसे सुधार ना होगा पहले उसे देख तो लूँ चलो चलो वरा देखा बिल्कुल मुझ पर गया है करें मेरा कर नहीं है कुछ दे पहले कि मैं यहाँ पहुचे लू इतनी जादी बड़ा कैसे हो गया यहाँ का एक मिनिट वहाँ का एक साल है अब मुझे मेरे पोते को देखने दो और बंगा राजू बंगा राजू फूलों की सजावट कैसी लगी पहला कॉंट्राक्ट है सही है यार चल सारे फूलों को सोने के भाव में बेचा है इसने आउट अरे क्या हुआ मुझे देखा क्या हुआ तुम ठीक तो हो ना मोचा गए अब इतनी सुन्दर हो तो नजर तो लगेगी ना दादी से कहकर काला ठीक हा लगवा लो कह दूँगी वैसे ये काम मैं भी कर सकता हूँ कैसे क्यूँ बंगार राजू गाओं के सारी लड़कियों को ऐसे ही फसाते हो अरे इसे फसाना नहीं क्या थे तो फिर अगर लड़की ना चाहे तो लड़का उसे फसा ही नहीं सकता लड़का पसंद आ गया तो वो पटा लेगी फसाना तो बहुत जूटी सोच है पटाना अलग बात है अब तुम्हें देखो न ओ स्मार्ट चलो एक शर्त लगाते हैं मैं रसी खीचूंगी तुम मटका फोड़ना अगर तुम मटका फोड़ पाए तो पट जाओंगी अगर पटना चाहती हो तो फिर चलो लड़कियों की गेम डेंजरस होती है मरवाएंगी पूजा की तैयारी करते हैं चलो अगरा परी कि अगरा आजारी कि रूप क्यों गयर्ट नहीं थोड़ सकते मैं नहीं फोड़ूंगा मटका वो फोड़ेगी कि देख रहें ौज। पूरा किशन कनईया निगला, जरूर मेरा नाम रोशंगर्ण डियर पेरेंट्स, आज ये मीटिंग हमारी लड़कियों के सिलसिले में है हम सबका एक ही दुश्मन है, बंगार आजी जब वो छुटियों में गाव आता है, मेरे प्राण सूख जाते है अब वो हमेशा के लिए राट आया है, बेटी को घर पर बंद करके रखना होगा या हमें गाव छोड़ना होगा हमें हमारी बच्चियों पर नजर रखनी पड़ती है अरे शादी में जाएं, या मार्केट में जाएं, या मंदर में जाएं, या स्कूल में जाएं यही फिकर लगी रहती है कि मदू मख्या कहीं शहिद के पास तो नहीं चली गई बाद करने से कोई फाइदा नहीं, चल कर बंगार राजू के मामा से शिकायद करते हैं आज चलो यह उदर देखो, लाड साब लड़किया गुमागर घर आ रहे है बाबा, तुम्हें देखकर सिर्फ अक्र से उंचा हो रहा है ऐसा क्या हुआ? गाउं की सारी लड़कियों के माबाब पूरे शहर में माइक लेकर तुम्हारी जाजेकार कर रहे है बस क्या मामा, इतनी छोटी बात पर खुश हो गए मैं खुश देखा हूँ तुमसे नहीं होगा बंगार राजू, मजनू बनके लेलाओं को घुमाने में बहुत मजा आता है तुमें देखके उनके माबाब का हाटबिट बढ़ जाता है तो इनने डॉक्टर के पास लेजाओ जरा गहराई से सुचो, तुम्हारी शादी की उम्र हो गई है मेरी बेहन की बेटी से कहा है नहीं मादी, बिलकुल नहीं दूर दूर तक शादी का कोई इरादा नहीं और मेरी शादी से किसको खुशी मिलने वाली है वोग्या मामा इस घर को मेरी शादी से सबसे ज़्यादा खुशी होती दादी को अब दादी नहीं रही तो शादी करने का प्लान कैंसर ऐसा नहीं बोलते बंगा राजू, इन सब को छोड़ो चलो आओ खाने का वक्त हो गया है जालता, हर बार तुम्ही खाना खिलाओगी यह मेरा भी बेटा है, आज मैं खाना खिलाओगी तुम मेरे साल चले आज तुम्हारे लिए तुम्हारी मन पसंद चीज़े बनाई है फिशकरी और राइस, इडली के साथ सांबा, नारियल की चट्मी, आमरस और नई बड़े भी हैं इतनी बड़ी प्रापटी का इकलाता वारिस जो है जब हमारी पसंद की लड़की से शादी करेगा, वो अपनी बीवी की मुठी में रहेगा, और सारी प्रापटी हमारी मुठी में अपने पोते के लिए बहुत बुरा लग रहा है मुझे, उसके लिए एक अच्छी लड़की ढूंडेंगे माना तुमारी आखों का तारा है, लेकिन तुमारा ये काना जो है ना, गाउं की हर गोपी को गुमारा है उसकी शादी नहीं हुई तो जान ले रूँगी ऐसी बात नहीं है, मुझ जैसे रोमियो को तुम जैसी जूलियट मिल गई, तो उसे भी मिल जाएगी मसका मत मारो मुझे, मुझे की बात करो अरे तुमने तो मुझे काबू में कर लिया, लेकिन इस बे लगाम घोड़े के लिए लगाम कहां से मिलेगी मिल गई है, अपने पुराने पडोसी की बेटी, कौन से पडोसी? वो रमिष याद है, वो अभी गाउं के सरपंज है, उनकी बेटी, नागलक्ष्मी सब्सक्राइब escrito बस करो क्यों चिला रही हो यह क्या तमाशा है अब पटे रहे यह बैठे रहे बैठे रहे बैठे रहे बैठे को आशिर वाई तेस बनेगी हाँ और कॉन बनेगा मुझसे जदा पढ़ी लिखिलेट की और का में लेगी इतना ते इस्तिमाग है या किसी के पास बिल्कुल ने आपने एक जीनिस को जनम दिया है पापा सारे दुनिया यह कहती है इसका देने का इन लोगों ने इनका मत मानो यह क्या गलास अलग सिखाया पॉलपट होगा रहा है जब आप तो पापा वैसे बागाराजी की बात में दन तो है देकी मेरा मतलब एचल चल निखल यहाज भीजे के साथ सरपंज बनेगी है तुमसे कई साथ एक्सपोज है उच्छा और एक्सपोज करें एक्सपोज मतलब एक्सपीरियंस इकना भी न अधि नादलक्षियों और बंगाराजु फिर से लड़ पड़े जल्दी से पंचाया को किस पर दो यह दोनों सुधरेंगे नहीं मैं अभी आता है जाए बुले नाध नमश्या तुछ पता निया मैं कितनी बड़ी प्रचार करूंगी समस्याइं इंस्टरग्राम पे सुल अपने अच्छे काम फेस्बुक पर अप्लोड करूंगे फिर गाईबेस के गूगल पर चराएगी इस बार लड़की से चैलेंज मत कर किसी और लड़की से चुनाव लड़ा देगा यह चुकि पर लिस्त है करेंगा इसे समझाना क्या वोल दूरि अधर बोल भुशन होते हैं इलेक्शन में कई लोग खड़े होतें कभी-कभी लड़ाई भी हो जाती है पर उसका क्या फाएदा अगलक्ष्मी तो अपनी ही है चल चल अगर कभी कोई समस्य आती भी है तो अंकल हेल्प कर देंगा मेर कि बात मान ले ये सही बात तो कर रहे हैं वंगार राजू इसी में गाउं की भलाई है हाँ ठीक है आदी ने कहा इसलिए मान रहा हूं मैं सुनले मुझे नीता किरी दिखाईने तो तेरा सिड़ खोड़ दूसा बोल रहा हूं मैं हाँ कुट्टे बिल्ली जैसे जगड़ते रहते हैं दोनों जानी दुश्मन एक दूसरे के ये शादी होने से रही चलो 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 ऐसा क्यों कह रहे हूं अरे चलो इस रिष्टे को भूल जाओ इसमें वक्त लगेगा साब हम रेद में ये पत्थर मेले माइनिंग ओफिसर को बिला इसे चेक करवारा है सर जैसा अप लोग सोच रहे हैं ये कोई मामूली पत्थर नहीं है ये बेश कीमती नगीने हैं इसी वक्त आर्चे लोजिकल डिवार्टमेंट को इंफॉर्म करना होगा उन्हें फोन करता होगा हलो सर अन्बिलीवेबल सर हाँ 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 कि आदि अधर पूजा पाध कर रहा है नए ट्राक्टर करीदा उसे की पूजा कर रहा है अच्छा है क्यों भाई लोन भगवान ने दी है क्या तू नहीं सुध रहेगा अज मंदिर में कैसे आए भगवान पर विश्वास करने लग गया क्या मजाग कर रहा गया पत्ते खलने जा रहा था गेम में हमेशे एक जोकर की जरूरत पड़ती है न तो राम बबबु को लेने आ गया पता था यहीं मिलेगा सबाजी मांग लेगा क्या अब मंदिर आई गया तो जाके दर्शन भी कर ले नहीं रहने दे भाई तुझे तो पता है न अपना तो बचपन से इससे च्छटीस का आगड़ा रहा है पहले मा को मुझ से छीन लिया फिर दादी का नंबर लगा लिया पापा को दूर यह से भ कर रहा नंदी खोके धुन में तेरी दास ये तेरा शंकरा वा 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 स्वामी जी क्या फाडू वोइस है आपकी रिकॉर्ड करके इंटरनेट में डाल दोगे ना पता है एक दिन में वाइरल हो जाएगी क्या कहता है सही कह रहो नो यह घाख हो गया कि यह रमेश अंकल इतने उदास क्यों लग रहा है क्या अंगल सब ठीक है ना हाँ सब ठीक है कुछ नहीं हुआ आज उनका बहुत अप्मान हुआ बाबू मेरे कारण मेरे दो एकड़ समीन है जिससे गिर्वी रखकर मैंने उधार लिया जिससे चुका नहीं पाये तो समीन हड़प ली रमेश जी मेरी ओर से सुलाह करवाने गये तो उनका भी अप्मान किया उस गुड़े ने कहा कि समीन चाहिए तो भीज़ दो या किसी मर्द को दो-दो हाथ करने के लिए भेज़ो रमेश अंकल चलिए मुझे कहीं नहीं चलना उसे मेरा भगवान सबक सिखाएगा अच्छा उने सबक सिखाने के लिए आपके भगवान वहां जाने वाले हैं चलिए कहा रहते हैं बताइए चल्ड मैं दिखाता हूँ मुझे माफ कर भाई इनकी ट्रू कॉपी है तू वहाँ प्रॉबलम मैं सुल्जाओंगा और क्रेडिट तेरा भगवान ले जाएगा नया ट्रैक्टर लिया है ना पूजा कंटिन्यू कर उनके लिए मैं काफी है यहीं रुकिया अंकल ए तहां जा रहा है तू जल्दी खेलता भी नहीं है मेरे भी पत्ते बाट हमारा गेम चालू है तू कौन है वे अरे तीन पत्ती का दिवान हो या क्या तुम लोग ये बच्चों की तरह रमी खेल रहे हो बड़ी मुश्कुल से जोकर मिला है शाहिद इस बर में गेम जिच जाओ तेरी शकल जोकर जैसी है तो जोकर तेरे पास ही आएगा ना फिर से बत्ते बाट हे इधर शान बत्ती नहीं दिखानेगा इस खेल का बादशाह हुम है है यह सब यह चल रहा है पता नहीं भाई यह खेलने के जित कर रहा है कोई ताश का दिवाना है ताश खेलने के वास्ते इतना मारा मारी हाँ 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 तो यह चक्कर है अधर याद आया हाँ यह तो उसकी बेटी दिरा के तुझसे बात करें या कोई मर्द आके तुझे सबख सिखा यह ओफर था ना है तो ले मैं आ गया है फोड़ दो साले को है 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 कि यास निगन लोगा वना हमें फटके पड़िए चलो यह साला तो मायर फिलाड़ी निकला बाई लोग सौरी बोल क्या रे ताओ में तो तुने कॉलर पकड़ा था माफिय भाद पकड़ के मांगेगा क्या चल पैर पकड़ चलो जो हुआ सो हुआ आप घर चलो महनत और निरंतर प्रयासों से हमारी नागलक्षमी आज सरपंच बन गई है प्रयासों से हमारी नागलक्षमी जी आप सेच पर आई और दोशब्द करें तालियां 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 नागलक्षमी जी आपने स्वागत है अब तुए यहां क्या कर रहा है फ्रंट सीप पर बैड कर तालियां बजा कर तमासा देख रहा है हेड मास्टर ने बुलाया इस लिए बड़ा इस लिए बड़ा अब बस और बाद हो गया गवार कहीं कह तालियां मत बजाई अब मैं एक सरपंच बन गई हूँ बहुत बड़ी हस्ते बन चुकी हूँ पर मुझे बिलकुल घमन नहीं है यह ड्रेस देख रहे हो फुट पाट से खरीदा ना मैं सबसे पहले एक स्टूडेंट हूँ आच्छा आपकी सरपंच तो हूँ ही बर स्टूडेंट भी हूँ यह याद दिला दिलाती रहोंगी इस प्रेस से वाँ यह ही मेरी सिंपलिसिटी विंपलिसिटी कुछ नहीं पपलिसिटी है शही पक्ड लक्षमी, ओख्षमी. ओख्षमी. आप लक्षमी नहीं, महालक्षमी है. हमारी सरपंच, इंसान नहीं एक देवी हैं. बाप रे, बाप रे बाप. हेट्वास्टर जी, चंचेगरी कुछ ज्यादा नहीं हो रही है. ये मैंने नहीं, उसने लिखा. इसके लिए उसने मुझे दूद मक्षन काजू किस्मिस पिस्ते के पैकेट दिये हैं इस गाओं का उभरता सितारा है हमारी प्यारी नाग लक्ष्मिन मेरी मासूम बेटी पदमा दो मेनेट से लापता है कोई धून के लाओ उसे अरे यहीं कहीं होगी शात रहिए अनुल यह बंगार राजों भी सीट पर नहीं है अन्को कुछ बर्बाद हो गया अकड़ बंबे वो बंबे पूरे सौ और ये चोर निकल के बगा चोर निकल के में मोजी हो गया है इसमें हमारा कोई हाथ नहीं है उसे भिकारने पर ली उसकी दादी है आज उस बंगा राजू के बच्चे को अच्छा का रिया रखे लोसे भी कोई सरपंच मिली थी किया हुआ अब मसा आएगा बहुत बार के जुगा हुए ये खेल वालो चीज तो नरो ना माने उड़ा दोर की पोते पारूव पोते निबंगारो तो रखड़े गाउवाले पास आरहे हैं नहीं पकड़ा जाएगा चोर को पकड़ो मेरे पापा अब तो ये ज़रूर पकड़ा जाएगा नहीं पकड़ा जाएगा मेरी चुलबू अरे मेरे पापा सारे गावालों को लेकर आरहे हैं ज़की चुपा दो जल्दी अंदर जाओ जाओ बच्क है वो पकड़ा नहीं जाएगा ये तुम कैसे जानते थे अरे कईयों को मैंने भी तो चुपाया है मतलब चुपाते देखा है बस एक इक का मिल जाए बंगा राजू बस एक रानी मिल जाए बूल जाए सुनाई नहीं देता हां क्या है सुबाराओ की बेटी तुम्हारे साथ आई थी ना कहा है वो मुझे नहीं पता ए आकात में रहे तू वर्ना तुझे सरपंच का पावर दिखाना पड़ेगा या तो उसे ढून निकाल या आपने मूं का शटर बंद राख ये फेस्बूक और ट्वीटर वाले चोच करते हैं जगांपे कहां चुबाया है उससे मेरा पैक कुछ कहा देखना किसी जाडवे तो नहीं लटके ना चलब आग हम चलो आग में थोड़ा और की जालता है यह नागलक्ष्मी मिल गई क्या वो अरे यह हमारी सरपंच मैडम है जरा नागलक्ष्मी देवी है महान है शक्तिमान नागलक्ष्मी जिंदाबाद जिंदाबाद ए बंगा राजू आज कई ये दिन तो अच्छी तरह याद रखन इन सब के सामने सरपंच आज ये शबत लेती है शबत होगी याद रखना बंगार आजू भरे बाजार में तेरा जिलूस निकालों नहीं तो पीडियों से मिल रहा है ये गौरव ये मान सम्मान ये सरपंच का ओदा इससे रिजाइन कर दूँगी अब और नहीं ये सरपंच तो उसका साथ नहीं देगी न एक ही इलाज है अच्छी सी लड़की देखकर उसकी शादी करा दो हमेशा के लिए इस परिशानी से चुटकारा मिल जाएगा लेकिन तुमारे पोते को अच्छी लड़की देगा कोई और लड़की नहीं चाहिए उन दोनों की शिव पारवत लगता है सपने में मारी बात सुन रहा है क्या हुआ रमेश मैंने सब सुन लिया है मैं सपने में हूँ हाँ कॉफी टी कुछ लेंगी क्या क्या बात है कंजू उसने कॉफी टी के लिए पूछा जिन्दा थे तो एक लास पानी तक नहीं पिलाया अच्छा सुनो रमेश अप के लिए तो मेरी जान भी हाजिर है पर क्या है आंटी अहां बोलो अपने दादा की टू जेरोक्स निकला है वो अबे चबाड गंजू मुझे इस मामले में क्यों घजिट रहा है पास ही बैठे थे प्लीज बुरा मत मानना तेरी तो इनकी बाद भी ध्यान मत दे अच्छा रमेश सुनना अपनी बेटी का हाथ मेरे पोते के हाथ में दे दे आपको पता नहीं बचपन से आज तक दोनों मूड देखकर उससे ये बात जरूर छेड़ूंगा कल सुबह जल्दी उठना है अब मुझे सोने दो आराम से सोजा नेन में क्या बड़ बड़ा रहे हो सत्यांटी मेरे सपने में आई सत्या सपने में आई थी क्या बोली बंगा राजू और नागलक्षमी की शादी करा दो चुपरे आया बड़ा शादी की बात करने वाला पानी पी और सोजा इसकी बेटी हाँ कहेगी तो ये शादी करवा देगा अभी के अभी धर्ती पर जाओ इसकी बेटी को राजी करो शादी करा के ऊपर आजा प्रित्वी लोग स्वर के आगल बगल में ही तो है सुबह जाक करेंट मिलेगा चला मैं हूँ ना आजा है कि यम्राजी को मेरा प्रणा इस वक्त यहां आने का कष्ट क्यों उठाया शिवरात्री के दिन शिवलिंग का अभिशेक होगा प्रित्वी पर हर वर्ष शिवरात्री मनाई जाती है पर इस वर्ष कुछ अशुब होने वाला है कोई अप्शगुन ना हो इसलिए बंगा राजु की आत्मा को फिर से मृत्यू लोग भेजना होगा एक देविक कारी के लिए हम सभी को मिलकर ये कठोर निरने लेना ही होगा आत्मा को मृत्यू लोग भेजेंगे किसकी आग्या से शिव की आग्या से ओ नमस्षिवाए फिर तो भेजना ही होगा बंगा राजो इंद्र और यम्राज यहीं आ रहे हैं अरे यम बॉस बड़े दिनों बाद दिखे कहां गुंते इतने दिन लर्क लोग के साथ बिजी थे क्या तुम तो ऐसे बाते कर रहे हो जैसी ये तुमरे चड़ी बढ़ी हो स्वामी इन्ही एक बार प्रित्वी लोग पर जाने दीजिये न हाँ मैंने इसे समझाया था ये कोई लोनावला खंडाला नीए के सेटेडे संडे घूंकर आ जाओ कोई विशेश कार है हमारे पोते की जिंदगी का सवाल है जाने दीजे ना प्रभू ये हो ही नहीं शकता है इसको इतनी सी बात समझ में नहीं आ रहे तुम्हारी हर चाला के समझता हो बंगाराजू अपनी पत्नी की बात सुनो पत्नी की हर बात मानना तुम्हारा करतव ये है क्यों भावना की रों में बह रहे हो प्रभू बंगार राजू निलने हो चुका है, नीचे जाओ, विवाह संपन्न करके लोटना उस लोग के कल्यान में ही इस लोग का कल्यान है धन्यवाद प्रभू, चलो हद हो गई, मर के भी चैन नहीं मिलगा अच्छा हुआ, जो वो मान गए, अब शादी कराकर ही उपर आना आने की बात मतलब, क्या मतलब? और नहीं तो क्या, मुझे नहीं मालू मैं कब तक लोटूँगा लेकिन अगर रिष्वाद होगी तो मर जाओ तेरी सदा पर, ये कातिलाना आसी देखकर कैसा लगता है बताओ, कैसा लगता है? जैसे कोई बिजली की तार सुर सुरी सी, कुद खुदी सी कर रही है अरो Product अरे बहुत होगी रेलगाडी, बहुले खा कहाना कहालो, और भी का कॉदूँए पहुत मैजेर खतबर फोरैंहा की, कैसे आपके पुरी हाना द्ना हो राय है अरे इतनी जल्दी में कहां जा रहे हो आज का घर में टिकते ही नहीं हो अरे बंगार राजू जब से तुम्हारी दादी गुजरी है दिन रात तुम्हारी प्रॉपटी की देखबाल कर रहे है हिसाब लिखते लिखते आखों में च्छाले पड़ गए पर क्या करें करना पड़ेगा हमारा फ़र्ज जो है हम चीक है देदो ही सब ठीक है आजब पचास एकर में नारियल के बगीचे हैं हर एकर से दो अजार नारियल आते हैं क्या आराकपटी दे रहा है टोटल नारियल हुए एक लाख एक लाक एक लाक लाक एक नारियल की कीमत दो रुपह यान्स की कमाईल profess तो ये रहे दो लाख रुपए, ये एक लाख कीडे मारने की दवाई के लिए है, यहां कीडे ज्यादा ही बड़े हैं, इतने हैं, अब आप बताओ, जिंगे का ताला पचास एकर में फेला है, सोचा हर जिंगे से सौ जिंगे पैदा होंगे, पर ऐसा नहीं हुआ, फिर उन्ह हिसाब है, सो एकर में गन्ने की खेती का, उससे जो गुड़ बनता है, किलो का पांच रुपए, और क्या, पिछले साथ तो इससे भी आधे रेट में बेचा था, तेरी प्रेक्टिंग करते हैं, तो दूसरा, फिश फाम, पचास एकर में, कुछ मचली यां, पचास है, और ये खर्चा, क्या ये आम हम खा सकते हैं, लॉस करो होगी, क्या, बंगा राजु के परमिशन की बिना नहीं ले सकते, चलो लाओ, दो, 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 और खर के अंदर जाके खेलो, चलो भाब, आब इना, दो आम तो थे, तो इस साल का हिसाब क्लियर हो गया, ये पचास संभालना कोई बच्चों का खेल नहीं है, बहुत मेनत लगती है, बहुत आश्ट कर लिए, अपनी मुंडी जरा इधर घुमाओ, इसके टोन को क्या हुआ, नंदी बेल सांड बन गया, इधर आओ ब्रमो, ब्रमो, दाल में कुछ काला है, आओ जरा हिसाब करना बागी है, इ जास एकर में, कितने नारियल बोले तुमने, एक लाग, और चूप कियो खड़ा है, जवाब देना, गफिष्ट गरने कि खेती, एक एक अगर से मिले 40 टन, टन का Game 10 रूपय, उसके हुए 40 लाग, थो कहाँ फुर होगा है, लम्बे लम्बे कीडे मारने में, ल्गे सवाल का वह वो बड़ी मचली पचास है और क्षोटी मचली फ्री में देता है क्या है और यहां पर एक आम काने के लिए तु अन्हां की सिल मेरी है फ़िस्त दंत यहां जाओ कि जा रहे हो यह आम चाहिए मेरी बुलिट कहा पर आप पीछे कर दो कर दो बच्चा तू बच्चा तू अंदावा बच्चा तू खुद से ही बिलावी अब जाना मैं क्या हूँ इस गाउं को प्रगति की रहा पर ले जाने वाली हमारी युवा नेता सरपंच नाग लक्षमी आज किसानों की समस्यां सुधाएंगी मैंने किसानों वाल अड्रेस पहना है ताकि मैं भी आप मेंसे ही एक लग सकूँ और पापा के पापाई मेरे मेरे पापा मेरे पापा के पापा एक दिन पॉर्लमेंट पॉर्मों कािव्यां। ये देख क्या रहे हो तालिया बजाओ हमारी बीच आज एग्रिकल्चर ओफिसर बेटिनरी डॉक्टर हैं जो आपकी समस्याई सुलजाएंगे क्या बताओं सारी फसलों को केड़े लग गए कितने भी दवाई जड़कों कमबक्त मरता ही नहीं अब क्या करों एक काम कीजिए मेरे रहते आप जबाब देंगे तो कैसा लगेगा बैट जाईए मैं हुना देखे फसल पर कीड़े लगना हर दिन की आम बात है कीड़े फसल क्यों खाते है पेट भरने के लिए कभी मेरी तरह अपना दिमाग लगाया होता तो फोकट के दुखने नहीं रोने पड़ते यहां क्या करना होगा अगले चार साल तक खेती बंद कर दो मतलब खेती गई वाह कितनी समझदार है अकाल से आधे कीड़े भूके मर जाएंगे बचे होई किसी और के खेत में मूह मारेंगे चार साल बाद मज़े से खेती कर लेना सिंपल प्लान कीड़ों का तो पता नहीं पर हम किसान भूक से मर जाएंगे क्या प्लान है नागा लक्ष्मी आँखे खोल दी सबकी यह सारे किसान तुम्हारे नाम का मंदिर बनाएंगे यह ताली बजाओ नेक्स्ट एवरो मागे यह तोल बोदिन दा अन्ने वड़े ले नने अटे आधी अट्ट्र करू मीरेंद को नेनो नन कदा कुच आन कुच आन्डे अवन्नी फैमिली इस्च्योस अंडी भार्या बड़तल मध्य गडोल साहाँ इसे सरपंच क्या हमसे दुश्मनी निकालने के लिए बनाए हैं ए सब निकलो रहे हैं क्या फाल तुलो इसके चक्कर में बर्बाद हो जाएंगे अब लो रुको सब उठके क्यों जा रहे हैं बापा भाशिन दिना तो बाकि हैं अरे मैंने कुछ गलत सला दे दी क्या गाओंवालों को गलत तुने नहीं गलत तुम मैंने किया है चलो सब सरपन्च ऑफिस पहुँचो बहुत काम बाकी है भी चलो रॉड़ना यार किसी को कदर ही नहीं है वावावावावावावावावावाव सूपब् क्या फाडू अडवाईस दी तुमने दिल खुश कर दिया महान नागलक्षमी, आज तक मैं तुम्हारा टैलेंट समझ नहीं पाया मुझे माफ कर देना, प्लीज क्या बोला? इस देश का तुम उज्वल भविश्य हो कसम से? उस जमाने में इस जमाने में तुम है ना? यकीन हो रहा है ना? हो रहा है, हो रहा है नागलक्षमी, तुम इस गाओं की सरपंच नहीं हो, बलकि इस राजी की सरपंच हो, देश की सरपंच हो, युएस की सरपंच हो बदा करो तम बनोंगी बदा करो प्लीज वादा करो मेरे लिए तुमारे लिए इस गरी जन्ता के लिए अगल श्ल कि अगलाðय डॉर इसका कट कुछ प्लान है तुझे क्या मता प्रेसिडेंट अफ इंडिया होता है जिश का सर्पंच कुछ जादा है नहीं हो रहा है है फीलिंग इंपोर्टेंट है नाके शब्ड क्यों बंगर राजल नाके लक्षमी को सपोर्ट कर रहे हो अच्छी बात है उससे शादी कर लो अच्छी जोड़ी है क्या कहा है अरे मेरी अटनी की रिश्टेदार सरपंच भी है तरशी जोड़ी जयंगी तुमारी सच में अच्छी लगκι है जोड़ी जाएंगी चेश जोड़ी जमाता हूँ कहा है? कहा है? कहा है? आपको इसे बाप अरहा है के वाइस ना रहा है? रामुजाचा का फोन है अकर बात कर लो हाई बटा हाई पापा तडिक है अर्छा हाई जाफ यह उटटा हूँ टाइम पे खाना खाता हूँ गुड़ गुड़ आप वहाँ ड्यूटी नहीं बाओ, मैं यहाँ ड्यूटी नहीं बाता हूँ अरे वाँ, मैं तो सुबह से ही हॉस्पिटल में हूँ बेटा ओहो, सूप ओके, I'll see you ठीक है, बाबाई चलो रखता हूँ बाई पापा, एक मिनिट, कुछ बात करनी थी वाट? आप से मिले कितना अर्सा हो गया है पापा कैसे हैं आप? I'm okay, रोज तो बात करते हैं ठीक है, लेकिन सामने से देखे हैं अर्सा हो गया ओ, आपकी तरबे तो ठीक है ना अब इशा की तरफ इट और क्या चाहिए, मैं भी ठीक हूँ कुछ और बात करो ना रहा हूँ तुम से, और आज तुम ही है कह रहा है? बस कहने का मन किया पापा हाव स्वीट, हम, okay बिटा, बाई बाई आप सब गाउवाले अपनी जमीन खाली करके इनके हवाले कर दीजे पर क्यों करें, पिछली कई पुष्टों से ये जमीन हमारी है अब ये किसी और को क्यों दे? और कोई चारह नहीं है, इनके पास डॉक्यूमेंट्स है तो मुझे मदद करने ही पड़ेगी इनके मदद करना मेरा फर्ज है ओ, मैडम की पंचाया चल रही है जमीन असली मालिक को ही मिले, यही सर्पेंच का काम है मैं आपको दूसरी प्रॉपेटी दिलवा दूँगी, ये भी तो सर्पेंच की ड्यूटी है लेकिन इससे तो हम सड़क पे आ जाएंगे सर्पेंच आई पा, मैं आपे भरोसा करके आपके पास आया हूँ आपको हक मिलेगा रोट पे फैके गाए ने उसके बाप की प्रॉपटी अससा ने अभी दिखाता हूँ अरे इतनी क्या जल्दी है, मेरी एंट्री बागी है, ओट ओटो क्यों रहे मैडम, किसी और की जमीन किसी और को मेरे पूर्खों ने इनके पूर्खों को ये जमीन दिये, इस मंदिर से लेकर उस नदी तक फैली हुई 500 एकड़ की जमीन हमारी है, और इसमें से 50 एकड़ हमने इनको दिये बास सर्पन्की को समझाईए, बख्वास बहुत हो गई, कोई प्रूफ है, वो भी दिखाऊंगा सुनो मेरी मोटर साइकल ले जाओ, भ्रम्मो से मिलो, लॉकर के तीसरे खाने में जमीन के कागस है, लेख याओ, शाकल क्या देख रहे हो, लेख याओ, जा रहा हूँ, थोड़ा सबर रखो, आता ही होगा तुमारा सुबूत, ये देखो आ गए असली कागजा, अब हो सकती हो, फिर भी समझ में आए, तो वकील से पढ़ा लो, बंगार आजुन हमें बचा लिया, वरना ये तो हमें बेखार कर देती, हाँ, किसे सर्मंच पना ऐसे, पागल कहीं की, मुझे पागल बोला, I will kill you, औकात मेरे, है, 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 सब रुख जाओ, उल्टा चोर कोतवाल को पर ले आएगी, बंगाराजु, ये क्या कर रहे हो, गरीबों के साथ कभी खिलवार मत करना, ये क्या पागल पन है, ये पोस्ट का रोब, होकट का भाशन, काम नहीं आते, सुनो तो, जाओ यहां से, घर जाओ, आँख और दिमाग खोल कर फैसले करो, बंगाराजु, बंग ये पूरा प्लान हमारी सरपंच जी का था, हमारी ग्रेट सरपंच नागलक्ष्मी, इनकी कोई गलती नहीं है, बलकि यहां पर गलती मेरी है, मैंने अपने कागस घर पर रखे थे, इनके इस छूटे से नाटक से, हम दोनू की गलतीयां सामने आ गई, न्याय दिलाने का ये प्लान कब बनाया, सच मेरी प्लान था, इतनी खरी खोटी मैंने सुनाई, लेकिन इन्होंने मुझे एक शब तक नहीं का, साक्षा देवी हैं ये, सोनी का दिल है तुम्हारा नागलक्ष्मी, सच में तुमने मेरा जमीर जगा दिया, अब इन सारे लोगों को उनकी जमीन के दस्तावेस दो, ताकि इनको वो महसूस हो, जो मुझे हुआ, आग लगाने वाली है तो, आओ नागलक्ष्मी, चलिए, सब आगे आजाईए, सबाह के रखने हैं, अब हम सब मिलकर नागलक्ष्मी जी का जय जय कार करेंगे, जाहिए, जाहिए, घर जाहिए, वीपर्स मिल गए ना, जाहिए अब, शुक्रिया, शुक्रिया, अब देखना, तेरे फॉलोवर्स कितने बढ़ते हैं, बात करने में थोड़ा अकडू सा है, पर दिलका बहुत अच्छा है, आ लाइक हिम, लाइक हिम, मसली जाल में पस रह मेडम, मेडम, सरपंच मेडम, इतनी आतानी से उस पर भरोसा मत करना, आपकी उमरी क्या है, आप सरपंच है, कोई छोटी-मोटी हैसी नहीं, आप इतनी पड़ी लिखी है, बहाग ज्यानी है, आप यहां के राजा जैसी है, और वो मामूली प्रजा है, मुझे सब पता है, एक नंबर का आवारा है, सबसे बड़ा चिछोड़ा है, पर मैं उसे पसंद करती हूँ, अरे हाँ, तुम यहां नीचे कैसे आ गई, ऐसे आई, रभू, बात क्या है, रभू, जरा वहाँ देखिए, उन दोनों को मिलानी की बजाय उन्हें दूर कर रहे है, उन्हें इसी व समय में उसे बुलाना असंभव है, तो फिर मुझे नीचे बेज दीचिए, यह भी असंभव है, या तो उन्हें उपर बुला लीचे, या मुझे नीचे बेज दीचिए, बस तो ही रास्ते हैं आपके पास, धरम संकट में डाल दिया, मैं तो क्या इंदरदेव भी डरते है तुम से, तुम तो वागे कमालो मेरी हरी बरी मुझे आपसे बात करनी थी, बीटिया, नागलक्षमी के लिए मैंने कोवर ढूंडा है रहने दीजे, पंडीची, लड़का मैंने पहले ही देख लिया है, बस सही वक्त का इंतजार है, कल पूजा के बाद उससे ये बात करूँगा ठीक है, नमस्ते रमेश को सपने में किया उसका वादा याद है मेरे मरने के बाद भी अपनी जबान पर कायम है सुपर्ब चॉइस है, जो हमें चाहिए था, वो सारे गुण है इस लड़की में शादी के बाद दनों एक साथ कैसे लगेंगी? जैसे हम लगते थे देखा, उसका चेहरा पूनम के चांड जैसा खिल रहा है उसका सरल मन गुलाब की तरह महिपता है सुन्दर्ता और साथगी का अनोखा संगम है ये लड़की बिलकुल तुमारी ही चाविए हाँ, सही कहा, ये हमारा सपना है और ज़रूर पूरा होगा शादी के बाद तो हमारे पूर्टे के भाग खुल जाएंगे जाओ, पूजा खत्मोने से पहले उसे यहां ले आओ हाथो लेकर आता हूँ ना मैठो बिटा एट्स या टेल्स, चल जल जल दी बता टेल्स, आर गया टेल्स, मजीद भीया हाँ, एट्स, आर गया हलो, बंगाराजो हाँ, पद्मा बुझे तुम से बात करनी थी मिल सकते हो, कहां हो तुम हमारी नारियल के बगीचे में अचा, ठीक, अभी आता बंगाराजो आई, बोलो क्या बात करनी थी हम दाई, हुआ, बोलो हम अधी पड्रेयल से फट्रेयल क्या हुआ, बोलो भंगार्ण यह बादो जाड़ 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 लड़ने आयो या डांडिया खेलने आयो यह उन्वन का पावरी कidänUp के दिव stock कर वा क्तल कर दो वा क्यो कर हु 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 झाल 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 कि अप्सेट कर दो जा जा हुआ हुआ है पूजा के बिच विगन आपके पिताजी के लिए बहुत बड़ा संकट लाएगा यह गलत हुआ पूजा में विगन डाल दिया दिमाग नहीं है यह क्या पागलपन है यह बनाती है पापा ऐसा कुछ नहीं है यह लेके जाओ इसे ले जाओ जाओ कभी माफ ने करूगी समझता क्या है खुद को यह चल भाद शार मानी चाहिए तुझे भाद दरसल बात यह है कि उसने मेरा अपमान किया इसलिए बंगा राजु ने उससे सबक सिखाया उस दिन का बदला लेने वो आया था सुनो बेटा वो क्या है नागलक्ष्मिय को मेरी फिक्र हो रही थी इसलिए उसने ऐसा किया तू दोस्त है इसलिए तुझे छोड़ दिया पर नाज उस मंडप में तेरा सर काट देता दीस लोग मिलकर एक आत्मी को नहीं मार पाए भगा कर लाए भी तो उसी यद्जे के पास पूरे गाओं के सामने तमाशा बना दिया अज़ अगर मैं वह नहीं होता तो सालों की मेहनत पर पानी फिर जाता उसका मरना क्यों जरूरी है पता है नहीं अरे बता ना मंदिर में छुपे खाजाने के लिए ताइम पास के लिए उस बंगार राजु को मारने के लिए नहीं कहा है तुम लोगों को ये खेर लगता है क्या उस माइनिंग ओफिसर को क्यों मरवाया था हां इसी वक्त आर्चे लोजिकल डिपार्टमेंट को इंफॉर्म करना होगा अन्बिलीवेबल सर उस ओफिसर ने बिल्कुल सही कहा ये कोई मामूली पथर नहीं है ये अद्भुच्चमतकारिक मणी है जो सालों से उस मंदिर में छुपा कर रखी हुई है उनकी रक्षा के लिए खास शक्ती काम कर रही है उन मणियों को हासिल करने के लिए उस खास रक्षा कवच को हाटा कैसा रक्षा कवच बंगार राजु बंगार राजु हाँ पहले उसके पूर वज उसकी रक्षा कर रहे थे पर उसे हासिल करने के लिए बंगार राजु को मारना पड़ेगा वर ना तुम लोग खून की उल्टिया करके वही पर मढ़ जाओगे अब दू ही बता खाजाना पाने के लिए हमें क्या करना होगा? बंगार राजु को मरना होगा. उस बंगार राजु का वजूद मिटा दो! बंगार राजु को मरना है होगा! इस सब में तुम्हारे पोटे की कोई गलती नहीं है. इस दुश्मनी की शुरुवात मुझ से हुई थी. वज़ा तो तुम चानती ही हो. तुम अपने आपको दोश्मत दो. सब किसमत की बात है. तुम्हें इस दरस से दुखी देखती हूँ, तुम उससे बरदाश्ट नहीं होता. उन आत्माओं को और कितना कश्ट सहना पड़ेगा? अति शिग्र उनकी आत्मा परमात्मा में विलीन हो जाएगी. पूर्ण रूप से उनका अस्थित्व समाप्त हो जाएगा. लेकिन उन्हें परम्मोक्ष मिलने से पहले, अपने अधूरे कर्मों का हिसाब पूरा करना होगा. सुख और दुख दोनों भोगना होगा. अभी बहुत सारे बड़े कारे करने हैं इने. बस देखते जाओ. शो! अधूरे रहाँ. शे, क्या फाल्तु दोस्त है? तुम लोग एक गेम नहीं जीच सकते हैं. ए, कितने दिनों से हमने पार्टी नहीं की थी? आज जब पार्टी की ये, तो जम कर पीते हैं. फुल नाइट. क्या है, सच है? नागलश्मिन इसको कान के निच्चे बजाये था? सोलाले सच है. तुम लोग ये गेम से सन्यास ले लो. तेरी चाल. अरे, मेरे लिए भी रख. रखो. देखा तुने, नागलश्मिन इसा जटका दिया है कि दिन में गड़गड़गड़ पी रहा है. चार सो वीज का जटका बोल. अरे, रूप, क्या कर रहा है? इतना दिल पे नहीं लेते. किक मिलती है, यार. अब बोल, किसकी बारी है? वो बिचारा तो परेशानी में पी रहा है. उसे रोकना चाहिए था ना? गब में पी रहा है बिचारा. यह सिर्बारी हो रहा है मेरा. अरे, बंगा राजू, पता सब क्या बोल रहे हैं? नागलश्मिन ने तुम्हें सब के सामने थपड मारा. पता सब कर रहा है. और यह है इसके बेवकूफ दोस्तु उसे रोकने की बज़ाया बढ़ावा दे रहे हैं. पता सब कर रहे हैं? अरे, मैंने तुम्हें से रोकों में हाथ जोड़ती हैं. इसे के जुर्णात नहीं मुझे ठट करने की, वो मुझे क्या धपड बारेगी? बार! वो क्या उसका बाप! इतने सीरियस क्यों हो गए? इसे क्यों हो? मैं तो छोटा सा मजाग कर रहा था. चलो! आजा आजा! मैंने गोदभार एकी लिष्ट बना दिया है. बोलता जा हलदी चार किलो, दो किलो कर तीन किलो केसर. आजा कर दे. शास्त इसकी आग्या नहीं देता. शास्त रहा तुम्हारा राशन वाला है. ऐसा नहीं है. मामा, समाज में आपकी थू-थू हो रही है और आप यहां पर मेंड़ की तरह कूदे जा रहे है? शरम नहीं आती. आपके जगा मैं होता तो खून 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 खून. मेरी पुराई? किसने के? ए बता ना, मुझसे तो बोला नहीं जाएगा. बता. उसने का आप दिमाग सा खाली हो. खाली दिमाग बोला? और क्या बोला? और क्या बोला? ऐसा कहा कि खुद करम पे चड़ी बन्यान का स्टॉल तक नहीं लगा सकता. है कौन यह? चड़ी बन्य कोई बीजी बीजी नहीं. बोल रही थी वो नहीं जाल तो आत्मी से मिलने नहीं जाएगी. मुझसे बताना थे ना? अरे आप गुलाम नहीं, राजा है, राजा. लेकिन उस नक्चड़ी लड़की को तो मूतोर जवब देना है ना? पूरी फैमिली को एक हफते के लिए पुलाना है ना? उसकी ऐसी खातिरदारी करो कि उसकी साथ पुछते तक याद रहा कर देना? आप कुछ बोलोगे भी या बैठे रहोगे मूँ चाडा कर. कोई कुछ जितनी इज़त नहीं कर रहा मेरी. ये सरपंच बनी तो मैने बदाई थी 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 ना? अज पूरा गाउं मैं तब से बहुत बीजी रही हूँ. काहे की बीजी हो? कुछ भी? इन जोकर्स की मंडली के साथ घूमने का टाइम मिल जाता है. लेकिन मुझसे मिलने का टाइम पर बड़ी बीजी हो जाती हूँ. तुमने जोकर मुझे कहा? आपकी बात नहीं कर रहा बल्कि आग लगाने मुझे नहीं कहा, तू सेल्फी ले. गली का कुट्टा समझ के तूर भागते है, मेरी कोई हैस्यत ही नहीं है. ऐसा घोर अपमान, दिल अंदर से रोने लगता है. इसे ऐसा नहीं करना चाहिए. मन करता है के मर जाओ. ऐसी बाते क्यों कर रहे हो? दो दिन पहले ही आ अब तो खुश हो? ममी, मैं नहीं जाओंगी. क्या? वो बंगा राजु बहुत बड़ी आफ़त है. उस दिन पुझा में विगन डाला. उसके शकल तक देखना नहीं चाहती हूँ. बस इतनी छोटी सी बात. उस दिन आपने ही हम सब को बताया था. उन गुंडों से उसका को मौका ही नहीं मिला. ठीक है पापा. आपकी हर बात मेरे सर आखों पर. अरे? तुमने तो कमाल ही कर दिया. सरपन जी का स्वागत है. इसके क्या जबरती? तुम जो पधारी हो? सरपन चौरों के लिए हूँ, परिवार के लिए नहीं. देख रही हो, नेताओं से दो कदम आगी है. देख रही है. वेल्कुम, वेल्कुम. उस दिन मंदिर में दुश्मनी पर लेक्चर दिया था. आज ये घर पर आगी. ये लड़की नहीं आफवत है. ये सला उस दिन धप्ड को याद करके शराप पिये जा रहा था. और आज तारीफों के पूल बांद रहा है. अगर नागलक्ष में गुरू है, तो हमारा भाई गुरू है. आगे क्या होगा? सॉरी. हाँ? दरसाल थांक्स कहना था. थांक्स? किस लिए? उस दिन पापा की हेल्प की थी ना? उसके लिए. थांक्यू. समझा नहीं कुछ. याद है ना? उस दिन अंकल की तरफ से गुंडों की धुलाई की थी. इसलिए आज बिल्ली बन के आई. ओ. नागलक्ष्मी, अंदर आओ. बंगाराज, मैं अंदर जाओ ना? इतना प्यार? यह पट्टे की नहीं न? पट्टे नहीं दूँगा. चल. हाँ. स्टैचु क्यों हो गया? शॉक लगा क्या? शॉक तो उससे लगेगा. अच्छा हुआ. दूनों थड़ा करीब आने लगे हैं. आखेर पोता किसका है? अरे, सुनों कुछ कहना था. अरे, एक मिनुट रूटो कुछ बात पता निया. अरे, अंकल, हाथ उपर करो. अरे, यह खर है कि यूक्रेंद रशिय का बॉडर है. भार इता बड़ा का अरडर है. वहाँ जाके खेलना, आगी दर से. अगर कोई धांग के बात है, तो जल्दी बखो. सरपेंच का टाइम बेस्ट मत करो. इतनी हिंट दिराओ, लेकिन समझ नहीं रही है. मुद्धे प्याताओ. जान से सुनो. लड़कियों को जहासा देना, उसके बाए हाथ का खेल है. क्रीस पे वो एक दूर नहीं लेता. लेड़ी हरकत की, तो लेड़ी सिंग हम बन जाओंगी. एक बंजा मारा ना, सारी आशिके बूल जाएगा. ये जो श्टना मत होने देना, all the best. मेरा आशिरवार लोगी? अच्छे रहने दो, इतना भी बुट्धा नहीं हूँ. नागलक्ष्मी कहा है? हमारा बेजू बावरा हो गया है. क्या अदा है इसके? नागलक्ष्मी तु मेरे घर की लक्ष्मी बनेगी. हाई बंगा राजू. हाई. हाई. कवी अच्छे लग रही हो तु. थाइंकिन. तुम भी इतनी अच्छे देख सकती हो. सच में, थाइंक सके. आज फ्री हो क्या तुम? इनके बास क्या काम है? ये तो फ्री है. तेरी तु. ने, ने, मुझे बहुत काम है. हाँ. ओके, ओके. मैं चलता हूँ. बाई. बाई-बाई. ए, क्या सब फोन में लगे पड़े हो? इतरा हूँ. क्या बाद है दीदी? मेरे साथ गेम खिलना चाओगे? ये! कौन सी गेम दीदी? लुका छुपी चोर पुलिस. लुका छुपी और चोर पुलिस? मतलब, मैं पकड़ूं, वो छुपे, वो पकड़े, मैं चुपूं और अरुपर? ए, नागलक्षमी, लुका छुपी और चुपी और चुपी और पुलिस वाला गेम, ये तुम्हें बच्पन में बहुत कहलता था. देख रही हो, यहीं चिपका राएगा हीरो. ओकी, तो फिर तुम भी हमारे साथ खेलो. हमारे साथ तो नहीं खेलते. लुका ये तीन आउट हो गए, और तुम भी आउट हो गए. ये सबको आउट कर देगा. वालाल गोपन, हाथ में हाथ दाल दिया. हाँ, हम दो ही बचे हैं. सब यहां आजाओ. हाँ, जदी आजाओ. आजाओ, आजाओ. यहाँ हूँ. क्या हो अरे? तुमने कैसे किया था? ऐसे. और मैंने? ऐसे. तो डाइन किस पर आया? अरे बंगा राचू, डाइन इस पर आया. अहां होई तू. गलती से मिस्टेक हो गई ना. आजा, आजा, आजा. बच्चा फुल फोकस है. तुम उधर फोकस करो. लाता हो, तुम कांटिनुल करो. अकडबकड बंबेबो, असी नब्बे पूरे सौ. राशन. जाओ राशन, छुप जाओ. यह पूरा मैदन क्लियर कर रहा है. फेर अपनी फिल्डिंग लगाएगा. अकडबकड बंबेबो, असी नब्बे पूरे सौ. बंगर राजू, चूप राएँ, बंगर राजू चूप रहा है. नागलक्श्मी. नागलक्श्मी चाओ, शुपो. को एन चुब वानि इस थरह यह जुब जो जा जो अ नांटी ए नाइटी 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 ना इंड़र्ट बेद्या डिर्ड आइक शुपव देखना कहीं बाहर तो नहीं है जाओ देखो ना अरे यही पर रहा आ रहा है क्या यही आ रहा है दिख रहा है क्या तुम्हें आँ वो बाहर ही है तुम शाद्रा रभी आउट तुमने कहा बाहर है मोटू बड़ा तेज है ओ ओके उस सरफ चिपते हूँ मोटू की तुम्हें आउच आरांसे क्या कर रहे हो रिंग को को देखे है वहाँ जाके देखो आज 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 ठीक रहे आई दिया हुट बंगा राजू यहाँ बहुत जगा है यहाँ कर छुप जाओ जगा कहा है दोनों के लिए काफी जगाएं आजाओ छुप जाएंगे नहीं ढूट आएगा कहीं नहीं तुना टख्मा काचा है अरे टख्मा काने दे मामा लग पगले बंगा राजू यहाँ बगले दा अरके डाम्मा राजू अंधस एपो पुट्ट्टु गांगुलाम दूरम लो चेही पेड़ते रियाक्स्ट आएगे उट्टथी जूसेवाँ पत्चम जूसेट्टो गांगर राजू राम्माटे रावे यहल्ला वय्या यहाँ पुट्ट्टी रिगी अंद मेन नडूमु जूपन्ची रा रा अंटूटे अधा दे अधे इदू यह मालोचेंचको यहलो गुम्मी वाल्दी पेस्टू जाने से पले दर्वाजे की कुंडी लागादे श्यस पहले कमर में हाथ डालेगा फिर चिम्टी काटेगा पिर नाग लक्षमी का गुच्सा जौला मुखी की तरह फटेगा उसके बाद ये प्यारी बाते ये गहरा प्यार शादी के सपने बच्चे वच्चे सब खतम हो जाएगा सपने की ये कराए पर पानी दिर जाएगा दबोच ले दबोच ले आने दो उसे शुक्र है ये सबग हुमर भर याद रखेगा नाग लक्षमी इस करके अतिती हो तुम और पता है ना अतिती देवो भवा मेरी महमान ये गेम हार जाए उससे पहले मैं खुद ये गेम हार जाओंगा खुद को ही मैं आउट करतूंगा ठीक है ना? हार जा रहा है अब मैं बाहर जा रहा हूं वंगर अजु आउट वंगर अजु आउट वंगर अजु आउट वहारी जोंग तच पे अच्छा लडगा है आज तक इसके बारे में इतना गलत क्यों सोचा बच्चों के साथ खेलता है भोला और मासूम इस पर तो प्यार आ रहा है मुझे जो आला मखी तो दूर पॉंबी नी फुटा मेरे किये कराया पर पाने फिर गए एक तब यूज ले सो मंगा राजु की मौत का हवान है यहाँ नमा फगवते महातु दूर आए वीचे वाला परीदाया स्रमधिक्चों कराया हुंबात्रम्मने फरंजोदिशे स्वाहाँ कि अधियों था खोपम स्वाहिम विरासिनवादी इक कोटेशन्स जेपिनी तेलिवी प्राधर्शिन चको जेपिन अपनिच्छी वाद उसके मृत्यों का रास्ता सोच लिया है सही मूर्थ का इंतजार है कि मुझे सही मोहुरत की जरूरत नहीं बस एक सही मौक्य की जरूरत है मार तूंगा उसे आने वाले चार दिनों के अंदर उस बंगाराजू की कहानी हमेशा के लिए खा ए अधी तुम बंगाराजू को मानने वाले हो तो तुने सब सुन लिया सब कुछ जा के उसे बताएगा हाँ बिलकुल बताऊंगा हम हाँ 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 पिताची आदे, मैं पच्चीस सालों से एक एक दिन प्रतिशूत की आग में जल रहा हूँ या तो तो उसका शिकार करना, या उसे मिरे लिए छोड़ देना ना हमारे पास वक्त है, ना ही कलती करने की कोई कुछाई करना, की आदे, संद्य जी आई आई ना दिल नी लेते नमसकार अंकर, नमसकार कैसे हैं आप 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 एक यह नए टक्रीफ तो नियाँ और है यह हमारे ब्रह्मो के संदी है, कितने वक्त के डंवाफ मिले हैं इस सुर्ण अब टाइंग मेला हम जरा बीजी थे जाए अंदर बैठिये आई आई अंदर चले तुम इतना गुसर में क्यों ऐऊ गुसर नहीं तो क्या इन्से प्यास से बात करूं इस लड़की को क्या हो गया? मुझे भी समझ में नहीं किया है? आपने मेरी शादी ही क्यों करवाई थी? मेरी खुशी के लिए या फिर इनके घर में नौक्रानी का काम करने के लिए? ऐसा क्या किया इनों ने? यह पूछो क्या नहीं किया? मेरी हर एक चीज सेने प्रॉब्लम है सुभर देर से उठों, पती को नाम से बुलाओं कभी टी-शर्ट पहन लूँ, रात को नाइटी पहनूँ खाना बनाने में देर हो जाए या फिर खाने में नमक ज्यादा गिर जाए जो करूँ वो प्रॉब्लम जैसे कि मैं एक इंसान नहीं मशीन हूँ ये शादी गले का फंदा बन चुकी है ऐसा लगता है घर में नहीं किसी जेल में रहती हूँ लाता, धीरे बोलो, वो सुन लेंगे सुनने दो ने समझ गया ना, शादी करके इतनी टेंशन में जीना उससे अचा कारे रहे के आश करो सही का क्या जब देखो दाथ दिखाता रहता है कुछ काम दंदा नहीं के तरे बस क्या? बड़ों से ऐसे बात करते हैं, यही सिखाया है हमने तुम्हें एक बात बताओ लाता सुबह जल्दी उठने के लिए, पढ़ाय लिखाये के लिए, साफ सफाय रखने के लिए, बड़ों से कैसे बात करते हैं इसलिए, या खाना बनाने के लिए बच्पन से लेकर आज तक तुम्हारे मम्मी पापा ने तुम्हें कितनी बात टोका होगा? कभी तुमने उनकी बात का बुरा माना? ये तुम पर होता है कि तुम उसे किस तरह से लेती हो? तुम्हारे सास ससुरने भी तुम्हारी हरकतों पर तुम्हें बेटी समझ कर टोका होगा? ये सोचकर भी टोका होगा कि इस बात को लेकर तुम्हारे पती से कोई अन्बनना हो जाए इन बातों के पीछे शिवेन के प्रेम को देखो इस तरह गुसे में रिष्टे नहीं तोड़े जाते अंकल आंटी, यहां आईए न, प्लीज देखी, यह नया जनरेशन है, तो आप भी वक्त के साथ बदलिए एक लड़की अपना घर छोड़कर बड़ी उमीद के साथ एक घर में जाती है और वहां आपको अपने माबाब समान समझती है जिस तरह से वह आपके संसार में बस गई है, आप भी अपने मन से उसे बीटी का दर जा दे कोई भी इंसान अपनी आदते इतनी जल्दी नहीं बदल सकता, यह जैसी है वैसी इसे अपनाने की कोशिश कीजी आप भी खुश रहेंगे, और यह भी सुखी रहेंगे देखे एक बात समझना बहुत जरूरी है अंकल, एक उमर के पड़ाव के बाद, जब हाथ पर चलना बंद हो जाएंगे न, तो आपकी मदद करने के लिए आपके पड़ोसी या आपके रिष्टेदार नहीं आने वाल है, बलकि उस वक्त कौन साथ होगा, उस वक्त आपकी बहु साथ होगे और इसके माबाब साथ होगे, और यही सच्चाई है, अलग रेने से हल नहीं निकलता, सबके साथ रेने में ही सुख है, वादा करो, खुच से वादा करो, पेगड़े हुए रिष्टों में फिर से मिठास खोलोगी, हाँ, यह क्या, बिठाव, क्या रे, इनका मेलोड्रामा अब तक चल रहा है, अरे, इसलिए बुला, अगर शांती से जीना आना है, तो शादी के जंजट से दूर रहे, किस सोच में डूबे हो, कोई परेशानी है, कैसा होता है ना इंसान, जिन्दा रहते हुए जीवन का मुल्य नहीं समझ बाता, मरने के बाद समझ में आता है, मैं समझता हूँ, मुझ से पूछो, प्रेम और रिष्टों से बढ़कर कुछ नहीं होता है, ना अपनों के साथ रह पाया, ना अपने पूदे को प्यार दे पाया, बड़ा मकान तो मनाया, लेकिन घर नहीं मना पाया, छोटी-छोटी बे मतलबी बातों पर कितना कलिश मझाते हैं ये लोग, जीवन है तब तक फ्रेम है, मरने के बाद तो बस फोटो में ही रह जाते हैं, बंगार राजे को जगडालू समझती थी, लेकिन वो रिष्टों को इतना समझता है, ये देखकर मन में उसके लिए रिस्पेक्ट बढ़ गई, सच का हूँ तो मैं भी यही समझती थी, अपने बरताफ पर महात शर्मिंदा हो, उसने मेरी लाइफ बदल दी, तुम दोनों भी धोका खा गई, अंदर राम बनके रिस्तों पर लेक्टर देता है, बाहर शाम बनके शादी को फालतू बताता है, अरे इंसान है, नो वे, मेरे पापा ने कहा, अच्छा लड़का है, तेरा पापा उससे कम बेवकुफ नहीं है, मेरे पापा के भार में कु मारने से पहले सोचूंगी नहीं, तो क्यों उसके लिए तुम दोनों बिलकुल अकेले होंगे, बहुरे कितरा उड़ता हो आएगा, अगर तुम्हारे साथ उसने पापा कोई गंदी हरकत नहीं की, तो ना सिर्फ मैं तुमसे हमेशा के लिए हार माननूंगा, बल्कि तुम् आपके मेरे बीच बैट लगाते हैं, अगर कोई बतम ईजी की, तो मैं खुद उसे सबक्त सिखाऊंगी, और मैं आपसे आकर माफी माँगूंगी उसी बक्त, पर उसने जेंटलमेन के तरह बिहेव किया ना, तो आप उससे माफी माँगेंगे, उस लोफर आवाला से, हाँ म रंगा राजू, हाँ, ये रोज रोज क्यों करंट मारे जा रही, अब कान सा कांट किया, थोड़ा पेट्रोल छिड़का है, प्यार की चिंगारी नफुरत में बदलेगी, बस अब बारिश ना जाए, मनहुस, अगर एतराज ना हो तो, कल हम आम के बगीचे में मिल सकते हैं, आम के बगीचे में, आहां, ओके, कौन-कौन जा रहा है, कोई भी नहीं, तुम, मैं और बस तन हाई, मतलब तुम, मैं और कोई नहीं, आओगे न, हाँ, कल सुभा साड़े नौ बजे, शार्प, आम के प्लान का मियाब हो रहा है, अले पापरे, बाउली होगी ये तो, आम के बगीचे में मिल रही है, वो भी अकेले में, कुछे-कुछे रखमा, पापा, मैं आपकी प्राब्लम समझ गया, अटेंशन मत लीजे, मैं हूँ ना, मेरा राजा बेठा, सूपर, डूपर, ए, बंगाराजू, यहां क्या कर रहा है, क्यों नहीं आसकता, तुम भी तो आए हो, वो तो, हम बोर हो रहे थे, तो, यहां कहलने आ गया, वही, वही, मैं भी बोर हो रहा था, तो खेलने आ गया, अहा, इधर आओ, एक गेम खेलते, कौन सा गेम, रानिंग रेस, वो कटा प इम धर होका, ओके, रोड़ोगे ना, चुरो करें, तो फिर थेन के काउंट पर, वान, टू, तु, फ्री, गो! गॉप। जिना! बांगा राजु! जिना! जना? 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 जिनाँ! नंदी, यह अपना ही बच्चा है, नंदी, यह अपना ही बच्चा है, नंदी. बंगार राजू, चिनना तो ठीक है, चोड़ तो नहीं आई, यह ठीक हूँ, यह ठीक है, इसे कुछ भी नहीं हुआ, चिनता मत करो, ठीक है, और कितनी दिर तक सोता रहेगा, उठाओ ना इसे, अरे सोने दो ना विजारे को, अबेटक ने य॥ा, अबेटक ने य॥ा, कैसे हो बिठा, हैपी बर्दे, हाई पाप, रामो, तांक यू पापा आपने मुझे विश कर लिया गिफ्ट भी कुरियर से आता ही हो मैं टाइम पे ना लूँगा आपकोर्स टाइम पे खाना भी खा लूँगा और भूर दिम जे खरो ठीक है पर्फेक जा रहे हो नाइस वह नाइस बिद्धे सान बाइस बाइस संभाल के क्या रहे उठ गया नौकर से कहो नहाने के लिए पानी गरम करे दादी गालियां देंगे अगर तुम्हारे बद्धे पत्पर कमी रह गई तो कितना जूर बोर रही है कब दाली दे इने कितना जूर पत्पर कमी रहे है कि जानवर को नहला रहा है कि अप्पर मास कि यह गलती हो देंगे कि मैं नहराती पानी डालो कि आप कि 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 देखो तो कितने प्यार से उसका सिर्द हो रही है नहाने के बाद पूजा करने आ जाना पूजा करने लेकिन क्यों मैं कह रही हूं इसलिए ठीक है आर्तिलो आर्तिलो कि यह आज खास तुम्हारे लिए बनाया है कि खाव प्रसाद खालो फिर हमें मंदर जाना है अब इसकी आदर डाल लो देखते हैं हलो अलो बिटा अई पापा टिडियू अब फोन की ड्यूटी हो गई हो तो हॉस्पिटल की ड्यूटी कर लीजिये पापा से कोई एसे बात करता है क्या मैं अपसे मिलना चाहता हूं पापा मुझे आपकी बहुत याद आ रही है बचपन में ये सारी चिठिया लिखे थी पर मैं उन्हें कभी पोस्ट नहीं कर पाया पता है उनकी और मेरी दुनिया बहुत अलग है अमेरिका जाओंगा तो भी उनके पास मेरी लिए वक्त नहीं मुझे वो बहुत प्यार करते हैं पर पता नहीं क्यों जाहर नहीं करते हैं और जितना वक्त वो मुझे दे रहे ना उतना मेरी लिए काफी नहीं है तो मैं उनसे कुछ एक्सपेक्टी नहीं करता क्योंकि इससे कुछ फायदा नहीं होगा इस रिष्टे की डोर और कम्सूर पूर ना हो जाए इसलिए मैं बेमन ही सही लेकिन उनसे बात कर लेता हूं सच कहूं तो लाइफ में खुशी जैसे कोई चीज रही नहीं है अपना दुख छुपाने के लिए हर चीज में खुशी ढूने की कोशिश करता पर अंदर से मैं कितना अकेला हूँ यह तो मैं ही जानता हूँ अरे आगे ही पेटा कैसा रहा फंक्शन बहुत मज़ा है आओ खाना खालो अभी आई एक मिनेट फोन देखो बंगार राजू उठाओ अलो अंकल हाँ बोलो बेटा एक जरूरी बात करनी है क्या हुआ यह बात मैंने अभी तक नागलक्श्मी को नहीं बताई है सोचा पहले आपसे बात कर लूँ मुझे उससे प्यार हो गया है अगर आपको एतराज ना हो तो मैं उससे शादी करना चाहता हूँ मैं नहीं जानता कि आप मेरे बारे में क्या सूचते हो पर मैं आपसे एक वादा करता हूँ जितनी इज़त मैं अपने माता पिता की और अपनी दादी की करता हूँ उतनी ही इज़त मैं आपकी बेटी की भी करूँगा अपनी बेटी का हाथ मेरे हाथ में दे दीशे मैं थोड़ी देर में तुम्हें फोन करता हूँ हाँ ठीक है अंकल कट करो क्या जवाब दू बिटा आप इससे अच्छा हम सफवर मेरे लिए धूनट पाएंगे क्या हाथ मुधोले खाना ठंडा हो रहा है आज़ा ठीक है तुम दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया मेरी तो समझ में नहीं आता तुमारे पापा से बात करता हूँ ठीक हो ना रामू हमारे बच्छों को एक दूसरे से प्यार हो गया है तो फिर सोचना क्या है? शादी करवा दो तुनों की पंदरा तारिक का मुहुर्त है शादी की तैयारियां करनी होगी तुम्हें वाट? नेक्स मन्थ फिफ्टींद को? वो कहते है ना चट मंगनी और पट ब्या जल्दी से टिकेट बुग करवा दो अरे तुम्हारे पापा भी अजीब है शादी के लिए अपॉइंट्मेंट नहीं दी और कहा कि हनीमून के लिए वहाँ भेज देना वो क्या है ना वो पापा बाद में है पहले वो काडियोलोजिस्ट है ओपरेशन्स बहुत इंपॉर्टन्ट होता है शादी का क्या हो जाएगी? हम यूएस जाकर आशिरवाद ले लेंगे ना एक ही बात है ये भी ठीक है ये सही कहना है अगर मैं जिन्दा होती तो आज ये शादी बड़ी धूम धाम से करवाती तो अब भी क्या विगड़ा है तुम लेडीज में इंजॉय करो मैं आद्मियों में शामिल हो जाता हूँ दोनों मिलकर धमाल मचाएगे पहले पीछे घड़ा हो जा चल दुला धुलन से ज्यादा खुश तुम लोग दिख रहे हैं लड़कियों के मावाफ है खुश तो होंगे ना हमारी बेटिया आससे सुरक्षित हो गई है इस दिन का इंतजार हमें सालों से था खुशिया सबल नहीं गई ऐधार मंगार राजु के शादी से लोग कितने कुशं है दूसरी तरफ इनकी बेटिया शादी रुकवानी के लिए हर तिकडम लगा रही है इनके बिना ये शादी नहीं हो सकती अब वो ब्लेसिंग होता है तो बोला मेरे चला काम चला लेंगे थैंक यू हाँ जलिए आजयो जो और इन्हें खाना भी ठूस ठूस के खिला ना अपना सारा ब्लैक मनी इनी भुकड़ों पही तो लुटाना है ना हुआ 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 हु अरे आओ बेटा कैसे हो मैं ठीक हो आप कैसे हैं तो कैसे हैं इंविटेशन कार्ड है आप सब को आना है हाँ जरू रहेंगे और भाई सब ठीक है अब सुन हमने दोस्तों के लिए बैसलर पार्टी रखी है और तुझे आना ही पड़ेगा याद रख शादी होने तक तुझे म क्या देख रहे हैं आप कुटों पर गौर करो कुछ बेचैन से हो रहे हैं बेचैन तो मैं हो गया हूं उसकी शादी की खबर सुनके और आप कुटों की हरकतों पर रिसर्च करते बैठे हैं कब खात्म करेंगे उसे उसकी मदद कर रहा है कोई कोई अंदेखी शक्ती उसके पीछे हैं ऐसा कुछ नहीं है वहम हो रहा है आपको विश्वास नहीं हो रहा ना वो आ चुका है बंगार राजू की आत्मा यहीं है अब मिलेगा तिल को सुकून चपीस साल से बुझे जिस दिन का इंतजार था आखिर आज वो दिन ना ही कया यह आप क्या कह रहा है पिताजी सत्य है एक ऐसा सत्य जिस पर किसी को अकीन नहीं हर चौबिस साल में एक बार शिवरात्री के दिन रुद्रा भिशेक करने के लिए यमलोक से एक आत्मा मृत्य लोक पर आती है उस आत्मा में इंद्र देव की महिमा यमराज का राध्रा और शिव की शक्ति होती है इस बार वो आत्मा कोई और नहीं बल्कि भंगार राजू की आत्मा है सत्य है मैं साइम साक्षी हूँ अपनी आखों से उस आत्मा को देखाए उस दिन मैं मौत के चंगल से बागल बागल पचा था और तभी मैंने प्रतिज्या की कि उसकी आखों के सामने उसके पूरे कुन्वे को भस्म कर दूँगा अगर मैंने अपनी प्रतिज्या पूरी नहीं की तो रुद्राक्ष के साथ प्राण भी त्याब दूँगा देखना चाहोगे उसकी आत्मा को प्रतिज्या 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 अगाई अब क्या करना है पिताजी? उसके पोत्य को मारना है, जब वो आत्मा उसके भीतर नहों, उसे सिर्फ मारना नहीं है, भलके तर्पा तर्पा के मारना है जा उससे ढूंड निकालो वो आचरा जश्न मानाने आएगा ये उसका आखरी जश्न होगा प्रोफ। कि अगस स्थिhrापित। कर है झाल शरी अritन के श्रूपेंग, परका टुड़एंग आग मैंद़ खुड़ लिद्वाम सम्चेस्तु नदी मी कुखन पिस्तु नचिन न बंगार राजु कादू बाडिलो अपलो न पैद्ध बंगार राजु आत्मा अब क्या करें इसे कैसे मारना है मैं जानता हूँ अब बस एक अंतिम योद्व बचा है ओम नमाशिवाई सत्यमा, तुम यहाँ, हमारे साथ चलो तुम चलो, मैं आता हूँ जल्दी आना इसको कैसे बताओं कि इसके पोटे को कोई मानना चाहता है खांखा बरा जाएगी जाएक काली इसके अंदर जो चेन है वो अभी मंत्रित है इससे उसके तादा की आत्मा उसमें प्रवेश नहीं करेगी जाओ क्या बात है स्वागत करने पूरा गाउं खड़ा है देखो दुलन आ गई जरा हटो बैठो बैठो बेटा तुम क्यों खड़े हो रहे हो कल इसकी मूँ दिखाईकी रसम है अब सबको आना होगा हमारे जमारे में शादी के बाद ही दुल्ला दुल्लान को देख पाता था पोल फार्शिन दादी तू होगी ये लो बैठा आओ ये लो बैठा आओ हाई आदी, हेेे, कॉमराजूलेशन्स जरा देखो तो इन बच्पन से ही एक दूसरे के दोस्त है ओ हेे, ये क्या है? कुछ स्पेशल है क्या? मौत का दिर जल्दी चलो, पंडिक इंतिजाद कर रहे है बंगा राजू जल्दी से मंदिर पहुँचो, हम सब भी वहीं जा रहे हैं आप इतनी जल्दी जा रहे हैं? अरे जल्दी तुम्हें ही थी ना बग पर पहुँच जाना, अरे आदी इसे लेकर जल्दी आ जाना, लियाओंगा धेर मत करना, आप जाईए वहीं मिलते हैं जरा सुनो तो, मैं मंदिर जा रही हूँ तुम साथ चलो नहीं, मैं इसके साथ ही रो मत तुम जो हाँ, ठीक है चलो, तुम्हें मंदिर जाना भाई, जैसे हमने प्लैन किया था, सब वैसे ही चल रही है राश को समंदर में फेक दो मेरी बेटी बंगाराजू के प्यार के जाल में फस गई है उससे ऐसी मौत मारूंगा कि देखकर मौत भी काप जाएगी आई, शादी की बाद छेड़ते ही अगर उसे मारा तो लोगों को शक होगा शादी के लिए हाँ कहतो मंडप में पहुचने से पहले उसे खत्म कर देंगे और किसी को हम पर शक भी नहीं होगा जब तक बंगाराजू के पोते को नहीं मारेंगे हम आगे कुछ भी नहीं कर पाएंगे बंगाराजू बंगाराजू क्या हुआ, क्यों चिला रहे है तो उसे जिन्दा मत छोड़ना आप फिकर मत करो, ये काम मैं करूँगा तू तो रहने ही दे मनहूस बकरे को हलाल करने के लिए मैं खुद ले आया फिर भी तू कुछ नहीं उखाड पाया जब रहे कि नेने आपल सुचिंदे लड़की से फोन करवाकर उसे नारियल के बगीचे में बुलवाया तो तुझे मारते हुए वो मंदिर तक ले आया तू क्या करेगा उसे उसे अपने हाथों से मारूँगा तो रमीश है ये तो आस्तीन का साह निकला भाई, इस बार बच के जाने न पाए जोग करना है जल्दी करो वो बंगार राजु की आत्मा इस धर्ती पर कब किया चुके पता है तुम्हें जो नरक मेरे परिवार को दिखाया वो नरक मैं उसे भी दिखाऊंगा मुझे चैन तभी मिलेगा जब उसके सामने उसके पोते को मरता हुआ देखूंगा जिस वक्त उसके पोते को मारोगे उसी वक्त उसके दादा की आत्मा भी नश्ट हो जाएगी क्या क्या रही है उसे मार के फिर जीवन से भले ही मौक्ष क्यों न लेलू भगवान ने मुझे हर वक्त इसलिए बचाया ताकि एक दिन उसका वद कर सको तुम्हारी बेटी का विवाह मेरे बेटे से होगा ख़जाना तुम्हारा होगा बतलाब मेरा होगा मेरे कहने पर आदी बंगा राजु को शेव मंदर लेकर आ रहा है जाओ जाकर बचाओ उसे आदी आदी झाल इदित ये अंगोठी अभी मंत्रित है शादी में बंगार राजु को ये पहना देना दादा की आत्मा उसमें प्रवेश नहीं कर पाएगी अपनी बेटी को कहना उसे पहनाने को जिससे हम पर भी कोई शक नहीं करेगा मैं चाओ उसे घड़े-घड़े तमाशा मांदे कुछ की मदद करो रही आपड़े चची पोताड़ी एदो अग्डिचे ही पोगे लो रही रुख जाओ वो उसे मार रहे और तुम कुछ भी नहीं कर रहे क्या इसलिए मैंने जिन्दगी भर तुमारी पूजा की थी यही दिन देखने के लिए रोज मंदिर हाती थी पहले मेरे पती की जान लेकर मुझे में सहारा कर दिया मुझे दुखी करके भी तुम्हें चैन नहीं मिला इसलिए अज मेरे पोटे की जान की पीछे पड़ गए क्या तुम्हें मेरी दुख बरी पुकर सुनाई नहीं दे रहे मर जाएगा यह चा चुपा धड़रा यह कहसानिया है तुमारा तुमें कुछ करना होगा उसे बचाना होगा वरना तुसे विश्वास उरचाएगा नहीं रुक बढ़ को आल खbar पुद्र, वान नोदले रहा? कर दो में रहा? पुद्र, बंगा राजु, बैट्टिकराए... रे, बंगा राजु, बैट्टिकराए... बंगा राजु, रहा? चूड़ो? नी मनोड़ु, ना काल, किंदुन नाड़ीदु? चूड़ो! ईयन चैयது? वुदले रहा? निए वंसोनना काल सिंदुन चुरूर। रे, रे, संपत, यें चेयत रहो आणि वत्तात्त निच्पल कादूर। रे, चिन्न पिल्लोड़, यें चेयत रहो रा, रा, कपड़॥ रे, ऊधिले रह, चच्छिपों थड़ रह मेरा बेटा आ गया राबू काट के रख दो आज दादा बेटा पोता तीनों मरेंगे अँद काट के रादा बेटा खुछ अँद अँद आउर लिल नहा forgiving आई कर दो आउर प्रणावाँ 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 प्रणा छुआ पाएडू ऐक जब चुप बंगारो छपे अड़ी भंगार याजु वक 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 में शे ऑदए कर पार प्याह़ा हुआ का प्याह प्याह पुड्यों कर दो झाल बंगाराजोँ बंगाराजो दो यॉई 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 इस जा प्रेंडर देपदी सेडरा गोटाओ यह कोटाओ गोटाओ यह इसने तरी शाथिवर पहरका पुचाल डाले से तरको खको जो ड़को मार कमीने को मार इजे तुझे अमारने की हिमत कीसने यह एए बंगा राजू यह चोट कैसे लगी अरे अनकल अरे यह क्या ने ने कुछ निगाए ने तुछ हो निगाने तुछ नहीं हो अरे यह क्या मैं यह वहत हो कि देना ड्रामा अरे मेरे बेटे को मारने की साजिश्की तुने अपा छोड़िये नहीं नहीं चुछे मारना चाहता था ये अपा छोड़िये नहीं मत कैसे हुई तरी या करने है छोड़िये ये अबात्य ये ऐसे मत की जोड़िये नाग लक्षमी आरिये नाग लक्षमी आरिये नाग लक्षमी आरिये और ऑगल जटे से बाद बाटता हुँ तुछ इंद्बंगा राजु आ tengo लुक्ति का यूजी में है किस नहीं में हो ऊद के परांस नहीं कि बिन थीज़ नहीं है हुआ है वाइब तो यू कुछ नहीं हुआ मैं ठीक हूँ आप टेंशन मत लो हाँ I'm okay वैसे आप अचानक हाँ मेरी बाव है ना इसने मुझे फोन करके मेरी जिम्मेदारी का ऐसाज देलाया पहली फ्राइट पकड़के में यहाँ गया अ-are you alright? Everything okay? मैं बगुठी huh? दादी मा, क्या ये सच में आप ही है? आप मुझे ऐसे कैसे छोड़ कर चली गहीं? पताए कितना रोया धाम है? फिर से मत चले जाना. यहां मेरे साथ ही रही है. पिटा, कौन कहां रहेगा, उसका फैसला इनके हाथ में है. जो इस संसार में आया है, उसे जाना भी होगा. पापा, बोलो, लाइफ में फरस्ट है, मा को इतने करीब से समझा. दिल से देखा आपको. एक अलगी हिम्मत पैदा हो गई है मुझ में. अब यही हिम्मत तुम्हें अपने बेटे में पैदा करनी होगी. बच्पन में तो तू इसे छोड़ के चला गया, लेगन अब इसे छोड़ कर कभी मत जाना. हमारे जाने का वक्त हो चुका है. अब आज के बाद, ना हम तुम्हें देख पाएंगे, ना तुम हमें देख पाओगे. तुम सब अपना खयाल रखना. हमारी प्रथा बनाए रखना. जैसे मैंने इस गाउं और इस मंदिल की सुरक्षा किये, वैसे ही मेरे जाने के बाद, मेरा पोता बंगा राजू, इस गाउं का दायत तुमने भाएगा, लोगों की खुशियों का खैल रखेगा. जिस प्यार से लोग इस बंगा राजू को याद करते हैं, वादा करो वही इस्जट तुम भी कमाऊगे. रिष्टे हमें शाजब दुल से निपाते हैं, ऐसे रिष्टे जिन्दा मरके भी रह जाते हैं. जिस बंगा रही रसूर, अपरे अपनों से उपने नहींूर. आजा!